Welcome to Karm & Co Education, strive to excellence.
Hi friends, this is Priya Kashyap. Karm and Co education में आप सभी का स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे 18 August 2020 से लिए गए इंपॉर्टेंट MCQs। तो गाइस, वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो please like, share and channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के द्वारा आप हमारी वेबसाइट से इस वीडियो का PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसी के साथ आगे बढ़ेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आप लोगों से कल पूछा गया था। क्वेश्चन था, 15 अगस्त 2020 को भारत ने अपना स्वतंत्रता दिवस मनाया। ऑप्शन थे 77वां, 72वां, 75वां या 74वां। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है डी, 74वां। डिटेल्स देखेंगे। डिटेल्स है, भारतीय गणतंत्र 15 अगस्त 2020 को जो है अपना 74वां स्वतंत्रता दिवस मनाया था और 15 अगस्त 1947 को लगभग जो है 200 साल लंबे ब्रिटिश शासन के बाद जो है भारत को ब्रिटिश साम्राज्य से आज़ादी मिली थी। इसी के साथ आगे बढ़ेंगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किन दो भारतीय क्रिकेटरों ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? ऑप्शन है महेंद्र सिंह धोनी एवं सुरेश रैना, महेंद्र सिंह धोनी एवं विराट कोहली, युवराज सिंह एवं रविंद्र जडेजा या रोहित शर्मा एवं केदार जाधव। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है ए, महेंद्र सिंह धोनी एवं सुरेश रैना। डिटेल्स देखेंगे। डिटेल्स है, महेंद्र सिंह धोनी और सुरेश रैना ने जो है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट जो है उनसे संन्यास ले लिया है और धोनी ने अपनी कप्तानी में जो है भारत को क्रिकेट में साल 2011 में फिर से विश्व विजेता बनाया था और इसके अतिरिक्त जो है साल 2007 में धोनी की कप्तानी में ही टीम इंडिया ने T20 विश्व कप भी अपने नाम किया था। और धोनी ने जो है साल 2004 में बांग्लादेश के खिलाफ अपने क्रिकेट करियर की जो है शुरुआत की थी। और वहीं जो है सुरेश रैना ने अपने 16 साल के करियर में भारत के लिए जो है 18 टेस्ट मैच, 226 वनडे और 78 T20 अंतर्राष्ट्रीय मुकाबले खेले हैं और उन्होंने इस बीच जो है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में जो है 7000 से ज़्यादा रन बनाए हैं। इसी के साथ आगे बढ़ेंगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपी सरकार में किस कैबिनेट मंत्री एवं पूर्व क्रिकेटर का जो है कोरोना के कारण निधन हो गया है? ऑप्शन है सुनील जोशी, चेतन चौहान, आविष्कार साल्वी या अरुण लाल। जो करेक्ट आंसर है इसका वो है बी, चेतन चौहान। डिटेल्स देखेंगे। डिटेल्स है, चेतन चौहान भारत के ओपनर बल्लेबाज रहे थे और चेतन चौहान ने जो है टीम इंडिया के लिए 1969 से जो है 1978 के बीच जो है 40 टेस्ट मैच जो है खेले थे और उन्होंने जो है 31.54 के औसत से जो है 2084 रन बनाए और उनका जो है बेस्ट स्कोर जो रहा था वो 97 का रहा था। और चेतन चौहान का जो जन्म है वो 21 जुलाई 1947 को हुआ था। उन्हें भारतीय जनता पार्टी के टिकट से जो है साल 1991 में जो है अमरोहा में चुनाव लड़े और वहां से वह सांसद वो चुने गए थे। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड ने म्यूचुअल फंड नियमों के उल्लंघन के लिए सार्वजनिक क्षेत्र के कितने वित्तीय संस्थानों पर जो है 10-10 लाख रुपए का जुर्माना लगाया है? ऑप्शन है 10, 5, 3 या 4। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है सी, 3। डिटेल्स देखेंगे। डिटेल्स सेबी ने जो है जिन संस्थानों पर जुर्माना लगाया गया है उनमें से जो है भारतीय स्टेट बैंक, भारतीय जीवन बीमा निगम और जो है बैंक ऑफ बड़ौदा इसमें शामिल हैं। और सेबी ने जो है अपनी जांच में पाया कि जो SBI, LIC और BOB जो है SBI mutual fund, LIC mutual fund और बड़ौदा म्यूचुअल फंड इसमें प्रायोजक थे। और इसके पास जो है इनमें म्यूचुअल फंड में जो है 10-10% से अधिक हिस्सेदारी है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने जो हाल ही में उत्कृष्ट आंगनवाड़ी केंद्रों के तौर पर विकसित किए गए 151 आंगनवाड़ी केंद्रों के लिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए किस ऐप का जो है उद्घाटन किया? ऑप्शन है Utkarsh app, Sneh app, Moti app या सखी ऐप। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है डी, सखी ऐप। डिटेल्स देखेंगे। डिटेल्स हैं, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने जो है आंगनवाड़ी के लिए सखी ऐप के जो जारी किया है और उन्होंने यह भी कहा है कि जिला प्रशासन द्वारा जो है आंगनवाड़ी केंद्रों का जो उत्कृष्ट आंगनवाड़ी केंद्र बनाने के लिए किया गया है। और आगामी जो है एक वर्ष में जो है 500 और आंगनवाड़ी केंद्रों को उत्कृष्ट आंगनवाड़ी केंद्रों के रूप में जो है विकसित किया जाए और सखी एप्लीकेशन के जरिए वह सभी उत्कृष्ट आंगनवाड़ी केंद्रों को जो है आवश्यक निर्देश भी देंगे। और इसके अलावा जो है आंगनवाड़ी में रहने वाले बच्चों के जो है ऑनलाइन शिक्षण का जो है कार्य भी इसी एप्लीकेशन के जरिए भी होगा। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने राज्य में धर्मार्थ शिक्षण संस्थानों और अस्पतालों को जो है संपत्ति कर पर कितने परसेंट की छूट देने की घोषणा की? ऑप्शन है 50%, 100%, 70% या 60%। जो करेक्ट आंसर है इसका वो है बी, 100%।
डिटेल्स देखेंगे। डिटेल्स हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने जो है स्वतंत्रता दिवस की पूर्व संध्या पर राज्य में है धर्मार्थ शिक्षण संस्थानों और अस्पतालों की संपत्ति पर जो है 100% छूट देने की घोषणा की। और मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने हाल ही में यह भी सभी धार्मिक स्थलों के लिए अप्रैल जून के जो बिजली बिलों का जो है सरचार्ज जो भी है समेत जो है अन्य छूट की भी घोषणा देने की जो है घोषणा की है। और साथ ही जो है नगर निकायों के तहत आने वाले लाल डोरा गांव में जो है स्थित रिहायशी संपत्तियों के लिए संपत्ति कर के एका जो है एक बारगी जो है 50% जो है छूट देने का ऐलान भी किया है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस भारतीय क्रिकेटर को ई बाइक गो का जो है ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया? ऑप्शन है हरभजन सिंह, महेंद्र सिंह धोनी, रोहित शर्मा या सुरेश रैना। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है ए, हरभजन सिंह। डिटेल्स देखेंगे। डिटेल्स हैं ई वाहन स्टार्टअप कंपनी जो है ई बाइक गो ने जो है भारतीय क्रिकेटर हरभजन सिंह को जो है अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। और बयान के मुताबिक हरभजन सिंह का जो है ब्रांड एम्बेसडर बनाने के साथ जो है कंपनी का लक्ष्य है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच जो है अपनी बनाना उनका लक्ष्य है और उन्हें जो है वाहन अपनाने के लिए प्रेरित करना भी उनका लक्ष्य है। और कंपनी अभी जो है मुंबई, बेंगलुरु, दिल्ली, अमृतसर, जयपुर और जो है हैदराबाद में अपना परिचालन करती है। और बयान में यह भी कहा गया कि हरभजन सिंह के जुड़ने से उसे पुणे और चेन्नई जैसे नए बाजारों में बढ़त बनाने में भी मदद मिलेगी। इसी के साथ देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेल ने गरीब कल्याण रोजगार अभियान के तहत कितने राज्यों में जो है रोजगार का सृजन किया? ऑप्शन है 10, 5, 6 या 4। जो करेक्ट आंसर है वो है सी, 6 का। एक बार डिटेल्स देखेंगे। डिटेल्स में भारतीय रेलवे ने कहा है कि उसने गरीब कल्याण रोजगार अभियान के तहत जो है 6 राज्यों में जो है 5 लाख से ज़्यादा मानव दिवस रोजगार सृजित किए हैं। और रोजगार सृजित होने वाले राज्यों में जो है उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, राजस्थान और उड़ीसा शामिल हैं। और इन राज्यों में जो है प्रवासी भारतीयों को रोजगार देने के लिए रेलवे के जो है बुनियादी ढांचे से जुड़ी लगभग 165 परियोजना जो है योजनाएं चल रही हैं। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो कोरोना महामारी के चलते घरों को लौटे प्रवासी मजदूरों को जो है आजीविका उपलब्ध कराने के लिए गरीब कल्याण रोजगार अभियान को भी शुरू की थी। और यह योजना जो है 6 राज्यों के 116 जिलों में चलाई जा रही है।
इसी के साथ आगे बढ़ेंगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैलिफोर्निया स्टेट असेंबली ने हाल ही में किस दिवंगत बॉलीवुड अभिनेता को जो है सम्मानित किया है? ऑप्शन है सुशांत सिंह राजपूत, इरफान खान, ऋषि कपूर या कादर खान। जो करेक्ट आंसर है इसका वो है ए, सुशांत सिंह राजपूत। डिटेल्स देखेंगे। डिटेल्स है, कैलिफोर्निया स्टेट असेंबली ने दिवंगत अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत को सम्मानित किया है और उन्हें यह सम्मान जो भारतीय सिनेमा और संस्कृति में योगदान के लिए दिया गया। और सुशांत का जो शव है, जैसा कि सभी को पता है, 14 जून को मुंबई के उपनगर जो है बांद्रा स्थित घर में फंदे से लटका मिला था। और इस कथित खुदकुशी को जो है, जो उनकी खुदकुशी उन्होंने की है, उसकी जो है अभी तक सीबीआई जांच भी कर रही है। और भारतीय समुदाय ने जो है नेता अजय बुटोरिया का जो है कैलिफोर्निया स्टेट असेंबली की ओर से जो है सम्मान के तौर पर प्रमाण पत्र प्रदान किया। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताइवान ने हाल ही में किस देश के से जो है नवीनतम 66 F-16 jet खरीदने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शन है रूस, चीन, जापान या अमेरिका। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है डी, अमेरिका। डिटेल्स देखेंगे। डिटेल्स है, ताइवान ने जो है हाल ही में अमेरिका से नवीनतम जो है 66 F-16 jet खरीदने के लिए जो है एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है। और इससे आगे जो है अमेरिका और चीन के बीच जो तनाव बढ़ने की आशंका है। और 1992 के बाद जो है यह अमेरिका से ताइवान की यह पहली खरीद है। और ताइवान के पास जो है पुराने 150 F-16 लड़ाकू विमान हैं। अब ताइवान को जो है नई तकनीक के साथ जो है ये लड़ाकू विमान मिलेंगे। और अमेरिका ने अपनी लड़ाकू विमान निर्माता जो कंपनी लॉकहीड मार्टिन को जो है अगले 10 साल तक जो है F-16 विमान का आधुनिक संस्करण बनाने का जो है 62 अरब डॉलर का भी ठेका दिया है। इसी के साथ बढ़ते हैं आगे और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने मालदीव को आर्थिक सहायता के लिए जो है 250 मिलियन अमेरिकी डॉलर और ग्रेटर माले कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट के लिए 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर की वित्तीय पैकेज की घोषणा की है? ऑप्शन है चीन, रूस, भारत या जापान। और ये था हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन। और इस क्वेश्चन को जो है सभी कमेंट बॉक्स में अटेंड करेंगे और जो इसका करेक्ट आंसर है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो गाइस, ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट MCQs जो कि लिए गए थे 18 August 2020 से। सो गाइस, वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद और वीडियो अच्छा लगे तो please like, share and channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इसी के साथ डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के द्वारा आप इस वीडियो को PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं हमारी वेबसाइट से। तो इसी के साथ मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।